Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं आपके क्लास नाइन चैप्टर का ही सेल। सेल से स्टार्ट करेंगे, यानी सेल मीन्स कोशिका। कोशिका क्या है? कोशिका के बारे में हम सभी क्या जानते हैं कि कोशिका जिस तरह से हमारा शरीर बना है ना, छोटी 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 कोशिकाओं से ही हमारा पूरा शरीर बना है। जैसे कि एक मकान देखते हैं आप, और उस क्या देखते हैं कि एक एक, एक ईंट रख रख के मकान को डेवलप किया जाता है, उसको बनाया जाता है, कंस्ट्रक्शन दिया जाता है। उसी तरह से हमारा जो पूरा बॉडी जो कंस्ट्रक्ट हुआ है वो किसके द्वारा हुआ है? कोशिका के द्वारा हुआ है। तो कोशिका क्या है? कोशिका हमारे सभी सजीवों के शरीर की रचना की छोटी छोटी इकाइयों से होती है, छोटी छोटी इकाइयों से होती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं? कोशिका कहते हैं। इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि सभी सजीवों के शरीर की रचना छोटी छोटी इकाइयों से होती है, जिसे कोशिका कहते हैं। यानी कोशिका क्या है? कोशिका यानी cell is the structural and functional unit of life. जो सेल जो टर्म था उनको, सेल जो टर्म वो वर्ड वो दिया था उन्होंने, रॉबर्ट हुक नामक एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने इस वर्ड को दिया था। सेल के बारे में बताया था कि सेल क्या होता है। जीवन की जितनी क्रियाएँ होती हैं एक सेल के माध्यम से ही होती है। एक कोशिकीय जीव भी होते हैं, यानी कि उनके पूरे शरीर में सिर्फ एक ही कोशिका होगी। हमारा जो शरीर है वो कई लाख कोशिकाओं से मिलके बना हुआ है। तो एक कोशिकीय जीव है जिनको हम अपनी नंगी आंखों से नहीं देख सकते, मीन्स अपने आंखों से नहीं देख सकते हैं, उनको आ, हाई पावर के इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखना पड़ता है। उसके बाद से बहुत सारे ऐसे जीव हैं जो बहुकोशिकीय होते हैं, द्विकोशिकीय होते हैं, तो उनके बारे में भी आपको यहाँ पे थोड़ी जानकारी मिल जाएगी आपके चैप्टर से, ठीक है। सबसे पहले आते हैं कि कोशिका, कोशिका का जो आकार है वो जिस तरह की स्ट्रक्चर में आपको देखने को मिलेगा, मैं अभी दिखा रही हूँ आपको। यानी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ये एक एनिमल कोशिका है, यानी हम सभी के कोशिकाएँ ऐसे ही बनी होती है। एक कोशिका के भीतर क्या-क्या हो सकता है, जिस तरह की कोशिका को पोषण मिलता है और कोशिका फिर डेवलप होती है, तो ये है एक मातृ कोशिका कह सकते हैं। उससे बहुत सारे इनमें स्वप्रजनन की भी क्षमता होती है, ये बहुत सारे एक कोशिका से बहुत कोशिकीय में कन्वर्ट हो जाते हैं, बन जाते हैं। तो एक कोशिकीय को बहुकोशिकीय में ट्रांसफर करने के लिए क्या-क्या चीज़ों की जरूरत पड़ती है, जैसे कि आपको इस इमेज में दिख रहा होगा। देखिए एक कोशिकीय में क्या-क्या होना चाहिए। एक कोशिका के भीतर होता है सबसे पहला न्यूक्लियस, उसके बाद होता है देखिए साइटोप्लाज्म, कहाँ कहाँ साइटोप्लाज्म है, रफ, रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जिसको आर ई आर बोलते हैं, न्यूक्लिय, न्यूक्लियोलस है, फिर न्यूक्लियर इन्वेलप और राइबोसोम है, सेंट्रियोल है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, माइक्रो, माइक्रोविलाई या गोल्गी ऑपरेटर्स है जिसको गोल्गी बॉडी भी कहा जाता है, लाइसोसोम है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जिसको एस ई आर भी कहा जाता है, और माइटोकॉन्ड्रिया भी है, ठीक है। तो एक कोशिकीय, एक कोशिका के भीतर हमें अभी इतनी सारी जानकारियाँ हमें पढ़नी है और हमें जानना है कि एक कोशिका से किस तरह से बन सकता है, बहुकोशीय किस तरह से बनते हैं। तो एक कोशिका के भीतर हम इतनी सारी जानकारियों को देखेंगे। उसी तरह से आप इस इमेज में भी देख सकते हैं, ये है एक पादप कोशिका। पादप कोशिका मीन्स जो प्लांट प्लांट सेल है, प्लांट सेल में भी हमें इतना कुछ पढ़ने को मिलेगा। तो जो हमारे जो सेल होते हैं और प्लांट सेल होते हैं, बस थोड़ा सा का डिफरेंस होता है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, बाकी सब वही कुछ पढ़ने को मिलता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि कोशिका के बारे में, तो हम लोग लिख सकते हैं इसको कि कोशिका किसी जीवधारी की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है जो अर्धपरागम्य झिल्ली से घिरा हुआ कुछ मात्र जीव दरों से बना हुआ है, जिसमें क्या होती है, मातृ कोशिका, मातृ कोशिका होती है और जिसमें स्वप्रजनन की क्षमता होती है। इसको कोशिका को विभिन्न भागों में हम लोग बांट सकते हैं। सबसे पहला आता है सेल वाल। सेल वाल क्या है? देखिए, सेल वाल पादप कोशिका के सबसे बाहरी एवं कठोर एवं मोटी पारागम में सेलुलोज की बनी आवरण को ही कोशिका भित्ति कहते हैं, ठीक है। यानी कि सेल वाल क्या है? Cell wall it is a rigid, semi elastic, semi transparent, supportive and protective, protective but permeable, covering present outside the plasma membrane. Cell wall ये होता है कि ये रिजिड, सेमी इलास्टिक होता है, सेमी ट्रांसपेरेंट होता है, सपोर्टिव होता है, प्रोटेक्टिव होता है और परमेबल होता है, covering present outside the plasma membrane के बाहर होता है। A cementing layer called middle lamella is present between the wall of two adjacent cell. एक सीमेंटिंग लेयर जिसको मिडिल लैमेला कहते हैं, वो दोनों के बीच में एक, दो वालों के बीच में एक एडजेसेंट सेल के, टू एडजेसेंट सेल के बीच में एक रहता है, ठीक है। सेल वाल का काम क्या होता है? सेल वाल का काम होता है, cell wall provide shape to the cell. Cell wall cell को एक शेप प्रोवाइड करता है, मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, यानी कि मैकेनिकल स्ट्रेंथ देता है प्लांट्स के भीतर। Cell wall protects the cell against pathogens and mechanical injury से भी बचाता है, ठीक है। Because of cell wall, cell wall के कारण ही जो से प्लांट सेल होते हैं can withstand a lot of variation in surrounding medium as compare to the animal cell. पादप कोशिका में ही कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो कोशिका भित्ति जो इसका काम क्या होता है कि सेल वाल के कारण ही जो प्लांट सेल होता है और एनिमल सेल के बीच में ये क्या है कि कंपेयर टू एनिमल सेल ये बहुत सारे वेरिएशन को ये लोग सराउंडिंग वेरिएशन को इसमें ये लोग अच्छा अपने आप को साबित करते हैं, यानी कोशिका भित्ति के कारण ही एक सेल अच्छा रहता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं कोशिका भित्ति का आप इस तरह से भी लिख सकते हैं कि यह जीव द्रव एवं कोशिका झिल्ली को बाहरी आघातों से बचाता है, निश्चित आकार प्रदान करता है, जैसे कि मैंने बताया आपको। और परागम्य जो झिल्ली होती है वो उसका काम क्या होता है, पारगम्य होने के कारण यह जल एवं आयनों को सरलता से बाहर एवं अंदर जाने देता है, ठीक है। जैसे यहाँ हम देखे थे अभी इमेज में, वैसा ही पारगम्य होने के कारण ये जल एवं आयनों को सरलता से आदान प्रदान करने में सहायता करता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है? प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसको कहा जाता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है the outer most extremely delicate membranous covering of the cell, cell को कवर करने के लिए that separates its contents from the external environment, जो that separates into contents from external environment से जो सेपरेट करता है is called plasma membrane. Plasma membrane is selectively permeable ये भी होता है because it allows entry of certain substances, certain substances को ही ये जाने देता है, कुछ ऐसे सब्सटेंसेस को ही ये जाने देता है, आदान प्रदान करने देता है, और exit, exit of some substances while preventing passage to remaining substances. Permeable plasma membrane is living, flexible भी होता है, ठीक है। और प्लाज्मा मेम्ब्रेन किस तरह का बना होता है? Plasma membrane is made up of bilayer of lipid called phospholipid और प्रोटीन, फॉस्फोलिपिड और प्रोटीन का बना होता है। इसका कार्य क्या हो सकता है? इसका कार्य होता है it provides a definite shape to semi fluid contents of the cell, और मैकेनिकल बैरियर भी होता है that protects the internal contents of the cell. इसको हम लोग हिंदी में ऐसे भी समझ सकते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन सजीव कोशिका, यह सजीव कोशिका में और पादप और जंतु कोशिका दोनों के बीच में ये दोनों में पाया जाता है, ठीक है। जबकि कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? सिर्फ पादप कोशिका में ही पाई जाती है। तो सजीव कोशिका झिल्ली जिसको हिंदी में कह सकते हैं आप, सजीव कोशिका पादप एवं जंतु के जीव द्रवों को घेरने वाली एक लिपोप्रोटीन जैसे लिपिड मैंने कहा से बनी हुई एक लचीली एवं अर्ध पारगम्य जिसको सेमी परमेबल झिल्ली को ही कोशिका झिल्ली कहा जाता है, ठीक है। कोशिका झिल्ली इसका कार्य हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि यह बाहरी, बाहरी वातावरण से कोशिका के सजीव रचनाओं को सुरक्षा एवं कोशिका को आकार प्रदान करता है। यह कोशिका में विचरण एवं परासरण को भी संचालन करता है। आपका प्रयोग दिया हुआ है आपकी बुक में है, आप उसमें भी देख सकते हैं ये जो कि ये एक प्रयोग के द्वारा आपको बताया गया है, एक्सपेरिमेंट के द्वारा कि विसरण और परासरण में संचालन करता है। इससे ऊतकों एवं अंगों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक एकता कायम बनी रहती है, कायम रहती है। किसके कारण? प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कारण। यह झिल्लीदार अंगकों एवं केंद्रक झिल्ली को आधार प्रदान भी करता है। कुछ कोशिकाओं की प्लाज्मा झिल्ली पिनोसाइटिसिस साइटिसिस तरह द्वारा तरल खाद्य एवं फेगोसाइटिस द्वारा ठोस खाद्य ग्रहण करती हैं। ठीक है, कुछ कोशिकाओं की प्लाज्मा झिल्ली, कुछ कोशिकाओं की प्लाज्मा झिल्ली जैसे पिनोसाइटिस द्वारा और, और फेगोसाइटिस द्वारा खाद्य पदार्थ का ग्रहण करती हैं। ठीक है, तो जो यहाँ पर आपको बताया गया है कि फेगोसाइटिस जो होता है, ये अमीबा इसी तरह से फेगोसाइटिस के द्वारा ही, इसी प्रोसेस से ही वो अपना खाना ग्रहण करता है। तो फेगोसाइटिस को आप लोगों ने देखा ही होगा कि किस तरह से खाना को ग्रहण किया जाता है, अमीबा किस तरह से ग्रहण करता है। उस तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है कि कुछ कोशिकाओं की जो प्लाज्मा झिल्ली क्या करती है, पिनोसाइटिस के द्वारा तरल खाद्य पदार्थ एवं फेगोसाइटिस के द्वारा खरल, खाद्य पदार्थ को, ठोस खाद्य पदार्थ को ग्रहण करती है। ठीक है, उसके बाद हम लोग आते हैं हमारा आ, सेल वाल की तरह, सेल वाल हो गया और हमारे पास साइटो प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी हो गया। उसके बाद हम लोग आते हैं न्यूक्लियस की तरफ। न्यूक्लियस के बारे में हम लोग क्या जानते हैं कि एक न्यूक्लियस के भीतर, यानी एक सेल के भीतर होता है एक न्यूक्लियस, यानी जिसको केंद्रक कहा जाता है। और केंद्रक के भीतर भी बहुत सारे ऐसे चीज़ होते हैं, ऐसे अवयव होते हैं जिनको, जिनको समझना पड़ेगा कि ये केंद्रक के भीतर किस तरह से एक केंद्रक ही पूरे कोशिका को आ, पूरा स्ट्रेंथ देता है। यानी केंद्रक ही कोशि-, कोशिका का, केंद्रक को कोशिका का मस्तिष्क कहा जाता है। सॉरी, थोड़ी कंफ्यूजन थी। केंद्रक को कोशिका का मस्तिष्क कहा जाता है। वो इसलिए कि एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा दिखाया गया कि अमीबा में से उसका केंद्रक निकाल दिया गया तो अमीबा बस कुछ समय के लिए जीवित रहा और उसके बाद वो मर गया। चूँकि अमीबा क्या है, एक, एक कोशिकीय जीव है, तो केंद्रक ही मस्तिष्क होता है कोशिका का, यानी न्यूक्लियस को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि nucleus is a dense protoplasmic body, protoplasmic body होता है दैट कंटेंट्स हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन। एक हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन हमारे इसी न्यूक्लियस में ही पाई जाती है। फॉर कंट्रोलिंग सेल एक्टिविटीज, जो सेल को कंट्रोल करने की एक्टिविटीज होती है, as well as for transfer to the next generation. और इसके साथ साथ जो नेक्स्ट जनरेशन में क्या जाएगा उसके भीतर, उसके अंदर भी सेल के केंद्रक के भीतर ही इस तरह का इंफॉर्मेशन होता है। उसके बाद आ, ये हो सकता है कि सम सेल्स, जैसे कि कुछ ऐसे सेल्स भी होते हैं जो cells lack of nuclei at their maturity. कुछ ऐसे सेल्स भी होते हैं जो अपनी मैच्योरिटी जब प्राप्त करते हैं तो उनके भीतर क्या होता है कि न्यूक्लियाई की कमी हो जाती है, न्यूक्लियाई खत्म हो जाता है। जैसे कि एग्जांपल्स में हम ले सकते हैं कि आरबीसी इन मैमल्स, आरबीसी।
मैमल्स में होता है। और sieve elements in plant, sieve elements plants में भी होते हैं। Cells without nuclei can not survive for long time. Cells जो कि न्यूक्लियाई के बिना होता है वो बहुत देर तक जीवित नहीं रह सकता है। और almost one nucleus is present in, in most of the cells. एक सेल के भीतर एक न्यूक्लियस तो प्रेजेंट रहता ही है, but some cells may have more than one nucleus. कुछ ऐसे भी सेल्स होते हैं जिनको एक से ज़्यादा न्यूक्लियस होते हैं। जैसे कि एग्जांपल्स में आप ले सकते हैं पारामीशियम है, पारामोशियम भी बोल सकते हैं, जिसमें टू न्यूक्लियाई प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो न्यूक्लियस जो होता है वो मेडअप ऑफ बहुत सारे पार्टिकल्स, बहुत सारे उसके पार्ट्स होते हैं, जो कि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि न्यूक्लियर इन्वेलप होता है, पहले न्यूक्लियर इन्वेलप होता है, उसके बाद होता है, आपको मैं एक इमेज के द्वारा बताऊँ कि क्या-क्या होता है ताकि आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये, ये एक न्यूक्लियस है, ये सेल के भीतर हमारा एक न्यूक्लियस है। उसके बाद उसके भीतर जो हमारे पास है, ये देखिए इतना कुछ है, हाँ न्यूक्लियोप्लाज्म है, ठीक है, ये न्यूक्लियोप्लाज्म है जो यहाँ से बता रहा है हमें। उसके बाद है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इसको कहते हैं, जिसको न्यूक्लियर इन्वेलप भी कह सकते हैं। ये है न्यूक्लियस, न्यूक्लियोलस, ठीक है। उसके बाद ये न्यूक्लियर पोर होता है और ये है क्रोमाटिन थ्रेड। ये जो क्रोमाटिन थ्रेड होता है वही जेनेटिक ट्रांसफर का, ट्रांसफर का काम करता है। तो एक न्यूक्लियस के भीतर ये न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर है। तो ये एक न्यूक्लियस के बीच में इत-, इतने सारे चीज़ होते हैं। तो सब, सबसे पहले होता है nuclear envelope. Nuclear envelope is a double membrane covering which separates the nucleus from the cytoplasm. Cytoplasm से ये क्या करता है, सेपरेट्स करता है। और nucleus it is a perforated by several nuclear pores. देखिए न्यूक्लियर पोर्स है होता है, जैसे यहाँ पर दिखाया गया है आपको, न्यूक्लियर पोर्स होते हैं। तो nuclear pores allows exchange of material between the nucleus and the cytoplasm. तो ये क्या न्यूक्लियर पोर का काम क्या होता है कि ये अलाउ एक्सचेंज, एक्सचेंज करना मटेरियल्स को, जो न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म के बीच में जो मटेरियल होता है उसको एक्सचेंज करने का काम करता है, ठीक है। उसके बाद आता है न्यूक्लियोप्लाज्म। न्यूक्लियोप्लाज्म जो होता है, आ, जैसे ये है न्यूक्लियोप्लाज्म है, न्यूक्लियोप्लाज्म या न्यूक्लियर सैप भी जिसको कह सकते हैं आप, it is a colourless dense sap, colourless होता है, डेंस सैप होता है, फाउंड इनसाइड द न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस के भीतर पाया जाता है। और in which chromatin and nucleolus are suspended, जहाँ पर क्रोमाटिन और न्यूक्लियोलस सस्पेंडेड रहते हैं, जहाँ पर ये सस्पेंडेड दिखा रहा है आपको, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं आ, न्यूक्लियोलस के बारे में। न्यूक्लियोलस क्या है, जैसे यहाँ इमेज में दिख रहा है आपको, nucleolus is a, it is a nearly rounded structure, rounded structure होता है, फाउंड इनसाइड द न्यूक्लियस, जैसे यहाँ दिख रहा है राउंड स्ट्रक्चर होता है जो न्यूक्लियस के भीतर पाया जाता है। In certain cases the nucleus may have more than one nucleolus, कुछ ऐसे केसेस में भी हो सकता है कि एक से ज़्यादा न्यूक्लियोलस भी हो सकते हैं। तो nucleolus is not bounded by a membrane, ये किसी तरह के कोई मेम्ब्रेन से यानी किसी तरह से झिल्ली से ये नहीं घिरा होता है। और ये it is a rich in R N A and protein, और ये आर एन ए राइबो न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से ये रीच होता है, इसमें भरपूर होता है। और it is a site of ribosome formation और ये राइबोसोम का फॉर्मेशन करता है। राइबोसोम क्या करता है? Ribosome is a helpful in protein synthesis in the cytoplasm. Ribosome का काम क्या है? Ribosome is helpful in protein synthesis in the cytoplasm, ठीक है। उसके बाद आता है क्या? क्रोमाटिन मटेरियल। यह है क्रोमाटिन थ्रेड, जिसको क्रोमाटिन नेटवर्क भी कहा जाता है, क्रोमाटिन मटेरियल। तो क्रोमाटिन मटेरियल में क्या होता है? It is the it is in the form of a intertwined mass of thread like, thread like structure दिख रहा है आपको इस, इस इमेज में, मेड ऑफ डीएनए, जो कि बना होता है किससे? Deoxyribose nucleic acid and DNA जिसको कहा जाता है, एंड प्रोटीन से। Because of its intertwined nature it is also called a chromatin reticulum भी इसको कहा जाता है। ड्यूरिंग सेल डिवीजन में ये क्या काम करता है? क्रोमाटिन बिकम्स हाईली डेंस हो जाते हैं, सॉरी कॉन्डेंस हो जाते हैं, थिक हो जाते हैं, एक दूसरे के साथ जुड़ने लगते हैं और रॉड लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको क्रोमोजोम्स कहा जाता है। क्रोमोजोम्स का स्ट्रक्चर आपने सब जानते ही होंगे कि जस्ट लाइक ऐसे और ऐसे इस तरह से ये सब एक दूसरे में जुड़ने लगते हैं। ये क्रोमोटिन इस तरह से क्रोमोजोम्स का, सॉरी, इस तरह से ये क्रोमोजोम का स्ट्रक्चर ये तैयार करने लगते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमने न्यूक्लियस के बारे में और एक बार और, और इसे इसे अच्छी तरह से समझ लेते हैं हम लोग कि केंद्रक क्या है। न्यूक्लियस यूकैरियोटिक कोशिका के मध्य में स्थित दोहरी झिल्ली से घिरा हुआ कोशिकांग, जिसको जिसमें गुणसूत्र गुणसूत्र यानी कि डीएनए और अनुवांशिक पदार्थ होता है उसको, और हम सभी कोशिकाओं के क्रियाओं का नियंत्रण करता है, उसे केंद्रक कहते हैं, ठीक है। केंद्रक का निर्माण कोशिका विभाजन के समय सबसे पहले उपस्थित केंद्र केंद्रक विभाजन द्वारा ही होता है, ठीक है। तो हम लोग इसको ऐसे भी, जिसमें सबसे पहले क्या क्या आता है, तो जो केंद्रक है उसको, केंद्र को, केंद्रक को चार प्रमुख भाग होते हैं, जैसे कि बताया मैंने, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, केंद्रक झिल्ली, केंद्रक के चारों ओर और उपस्थित बाहरी दोहरी झिल्ली को केंद्रक झिल्ली कहा जाता है। प्रत्येक केंद्रक झिल्ली प्लाज्मो, जो प्लाज्म प्लाज्मोलेमा और ट्राइली त्रिमेलिया जिसको कहा जाता है, आ, उसके द्वारा की रचना करती है। केंद्रक झिल्ली के ऊपर उत्पत्ति होती है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, गोल्गी काय, ये सब माइटोकॉन्ड्रिया से होती है। केंद्रक झिल्ली के बाहरी सतह पर राइबोसोम के कारण यह खुरदुरी जैसी लगती है, ठीक है। केंद्रक इसमें जो कार्य है केंद्रक का, केंद्रक द्रव्य है जो कि न्यूक्लियोप्लाज्म जिसको कहा जाता है। न्यूक्लियोप्लाज्म का काम, न्यूक्लियोप्लाज्म क्या है? पारदर्शक अर्धठोस कणिकाएं पदार्थ जो केंद्रिका एवं केंद्रक झिल्ली के बीच में क्या पाया जाता है उसको केंद्रक द्रव कहा जाता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें गुणसूत्र एवं केंद्रिका पाई जाती है। यह दो प्रकार की न्यूक्लियोप्रोटीन यानी जिसको भास्मिक प्रोटीन, हिस्टोन प्रोटीन, अमीनो अम्ल एवं आर्गिनिन और लाइसिन एवं अम्लीय अम्लों द्वारा ही बनी हुई रहती है। इसमें डीएनए, आरएनए होता है, एंजाइम और फास्फोप्रोटीन भी होते हैं। ठीक है, इसका काम क्या होता है? यह क्रोमाटिन धागों एवं केंद्रिका को स्थान देता है। यह केंद्रक को आधार, केंद्रक में यह आधार पदार्थ का काम करता है। न्यूक्लियर रेटिकुलम के बारे में जैसा मैंने अभी बताया आप लोगों को कि इसमें क्रोमेटिन तंतु भी पाया जाता है। क्रोमेटिन डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन का एक जटिल यौगिक है। ये दो प्रकार में होते हैं और जो कोशिका विभाजन से कसा हुआ होता है और उसके बाद लास्ट में क्या होता है, मोटा होते जाता है, डेंस। और इसमें जिसमें अधिक मात्रा में डीएनए होता है, इसी भाग, भाग में ही क्रॉसिंग ओवर की क्रिया होती है, जिससे कि क्रोमोसोम्स बनते हैं, कुंठित, कुंडलित होकर बनने लगते हैं, जिसको क्रोमोसोम कहा जाता है। और कुंडली जब कसा हुआ भाग होता है जो जिसको क्रोमोसोम कहा जाता है। और जो गोल क्रोमेटिन पदार्थ जो केंद्रक के भीतर पाया जाता है उसको हम लोग कैरियोसोम भी कहा जाता है। तो शॉर्ट क्वेश्चन में ये भी आ सकता है आप लोगों के, ठीक है, आप लोग इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, जैसा यहाँ इमेज में दिख रहा है वैसे में आप इसको लिख के देख सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी लंबा होते जाता है हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम के बच्चों को समझाने के लिए, तो मैं कोशिश करती हूँ कि छोटा हो पर काफ़ी लंबा चला गया, फिर भी मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट वीडियो में आपको और भी अच्छे से समझाऊँ। ठीक है, तब तक आप इस चैनल को देखते रहिए और इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम होने से आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी आंसर करने की। ठीक है, thank you, keep watching, bye bye.